जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, income tax भरने के लिए आपको पता होगा income tax का चालान भरना पड़ता है, जो सेक्शन 280 के अंदर होता है। उसके अंदर भी अलग अलग सब हेडिंग होती है, एडवांस टैक्स है, सेल्फ असेसमेंट टैक्स है। और पिछले एक साल पहले आपने कोई भी एडवांस टैक्स या किसी भी तरह का टैक्स का चालान भरना होता था तो आपको चालान भरने के टाइम ही वो सेव करना पड़ता था। अदरवाइज या तो नेट बैंकिंग से जाकर के डाउनलोड करो या आपका कोई भी रिकॉर्ड उसका छब्बीस एस में सिर्फ मिलता था और आपका वो income tax का चालान है वो आप ना तो सेव कर पाते थे ना ही आप उसे देख पाते थे। लेकिन अब पिछले एक साल से income tax डिपार्टमेंट ने बहुत ही बढ़िया तरीका कर दिया है। आपने कोई भी income tax का चालान भरा है, चाहे वो पैन आधार लिंक को हो, चाहे वो एडवांस टैक्स हो, चाहे वो सेल्फ असेसमेंट टैक्स हो, तो सारे के सारे चालान आप income tax के पोर्टल पर मात्र दो मिनट के अंदर, एक मिनट के अंदर ही डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं, पहले कोई भी चालान भरा हुआ है आपका income tax का जो नए पोर्टल पर, तो वो आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे देख सकते हैं, कैसे सेव कर सकते हैं। तो देर ना करते हुए चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, अगर आपने भी कभी भी income tax के अंदर कोई चालान भरा था, चाहे वो सेल्फ असेसमेंट टैक्स हो, चाहे वो एडवांस टैक्स हो, चाहे वो पैन आधार लिंक का हो, चाहे वो किसी अपील का हो, तो उस चालान को आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका चालान भरा जा चुका है, ऑनलाइन शो कर रहा है, नहीं कर रहा है, उस चालान की पीडीएफ आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपली आपको income tax dot G O V dot in की वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद में आपको ये देखिए राइट साइड में ऊपर लॉगिन और रजिस्टर का ऑप्शन दिखाई देगा। हालांकि आपने रजिस्टर तो कर रखा होगा, नहीं किया तो पहले आप रजिस्टर कर लें। बिना रजिस्टर किए भी आप अपना चालान भर सकते हैं। अब आपको लॉगिन पर आ जाना है। जैसे आप लॉगिन पर आएंगे तो आपको पता होगा आपका यूजर आईडी और पासवर्ड आपसे पूछा जाएगा। यूजर आईडी आपका पैन और आधार दोनों में से कुछ भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद में आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड डालना है। ये पासवर्ड आपको पता होना बहुत जरूरी है। ये पासवर्ड आपको नहीं पता तो फॉरगेट पासवर्ड आप यहाँ से कर सकते हैं। अब जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो इस तरह की प्रोफाइल आपकी खुल जाएगी कि ये आपका income tax का पोर्टल लॉगिन हो चुका है। अब डैशबोर्ड के बाद में अगला ऑप्शन ई फाइल आ रहा है। ई फाइल में income tax return, income tax form, इसके बाद में ई पे टैक्स पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे अगर आप नया चालान भरना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पे राइट साइड में प्लस का निशान आ रहा है, न्यू पेमेंट, यहाँ पे आपको चले जाना है। जनरेटेड चालान में अगर आपने कोई चालान बैंक में जाकर के भरना था ओवर the counter, तो आपके यहाँ पे आ जाएंगे जो जनरेट कर रखे हैं। पेमेंट हिस्ट्री में जैसे आप आएंगे तो ये आपके यहाँ पे शो करने लग जाएगा कि कितने चालान आपने भर रखे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, एक दो तीन चार चालान यहाँ पे हमारे भरे हुए हैं। ये असेसमेंट ईयर आपको दिखा देगा बाईस तेईस का, तेईस चौबीस का, इक्कीस बाईस का। इसके बाद में जो तीन सौ हेड होता है आपको पता होगा टैक्स का होता है, हज़ार हज़ार रुपये का हमने ये चालान भरा हुआ है। इसके बाद में जो नेक्स्ट आपका जो अदर रिसीट के अंदर आ रहा है हज़ार रुपये का, अदर रिसीट के अंदर आपको पता होगा पैन आधार लिंक का चालान होता है या इसका चालान होता है आपका जो अपील वगैरह का। तो इस तरह से आप यहाँ पे आएंगे और ये थ्री डॉट्स लग रहे हैं, यहाँ पे आने के बाद में डाउनलोड भी कर सकते हैं, इसका बी एस आर कोड या चालान नंबर भी आप देख सकते हैं। तो जैसे हम डाउनलोड पर क्लिक करते हैं तो एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगी। इसे हम क्लिक करेंगे तो ये देखिए दोस्तों income tax डिपार्टमेंट का चालान आपका यहाँ पे इस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं।
तो सिंपली दोस्तों जितने भी चालान आपने भरे होंगे पेमेंट हिस्ट्री के अंदर ई पे टैक्स के अंदर आप आकर के सेव कर सकते हैं, देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी हो इसे लाइक जरूर करें अगर अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो। और इस तरह के कंटेंट के लिए अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।